हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने कोई Tata Neu से किसी आइटम का order किया है, आपने इससे Tata Neu App से शॉपिंग की है और आप देखना चाहते हैं कि आपने किस आइटम का order किया है या आपको नहीं पता कि आप अपने order को कैसे आप चेक कर सकते हैं कि जो आपने order किया है वो आपको order कहाँ शो होगा। तो दोस्तों आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आपने जो Tata Neu App से किसी भी आइटम का order किया है आप उसको कैसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मुझे कई लोग कमेंट्स करके मुझसे पूछ रहे हैं कि हमें अपना order जो हमने Tata Neu App पे किया है वो ढूंढने में प्रॉब्लम हो रही है, हम उसको कैसे फाइंड कर सकते हैं कि हमने किस आइटम का order किया है, हम उसको कैसे चेक कर सकते हैं। तो आज के इस video में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपने जो भी आइटम का order किया है टाटा से आप उसको कैसे देख सकते हैं। तो दोस्तों आपने अपनी Tata Neu App ओपन कर लेनी है। जब आप उसको ओपन करेंगे आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। ये अभी उसका होम पेज है। तो दोस्तों यहाँ पे आपने तीन लाइनों वाले बटन पे क्लिक करना है। ये जो अभी आप देखेंगे स्क्रीन पे राइट साइड में ऊपर की तरफ, जब आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे माई ऑर्डर्स का बटन दिखाई देगा। आपने माई ऑर्डर्स वाले बटन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पे आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पे दोस्तों काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको नहीं पता होता है कि ये क्या है, इंटरफेस है क्या, ये पूछना चाह रहा है आपसे। तो काफ़ी लोगों को जिनको पता नहीं है मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए यहाँ पे आपको वो सिलेक्ट करना होगा, आपने जिस कैटेगरी का भी order किया है आपको उस कैटेगरी पे क्लिक करना होगा। फॉर एग्जांपल अगर आपने यहाँ पे हेल्थ के प्रोडक्ट का order किया है या फिटनेस या इलेक्ट्रॉनिक्स, तो आपने उस पर क्लिक करना होगा। इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट का आपने order किया, आप इलेक्ट्रॉनिक्स पे क्लिक करेंगे, आपने यहाँ पे order किया होगा तो आपको शो हो जाएगा, नहीं किया होगा तो आपको इस तरीके से ब्लैंक दिखा देगा। तो मैं अभी यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, मैं बैक करके मैंने किस कैटेगरी का order किया है और वो शो हो रहा है या नहीं। तो मैंने ग्रोसरी प्रोडक्ट का order किया है, मैं ग्रोसरी प्रोडक्ट पे क्लिक करूँगा कैटेगरी पे, अब यहाँ पे शो कर देगा। या आप देखेंगे यहाँ पे आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाएगा, दो ऑप्शन दिखाएगा, बिग बास्केट और टाटा न्यू। तो टाटा न्यू से मैंने order किया है Tata Neu App के थ्रू, तो यहाँ पे मैंने टाटा न्यू पे क्लिक किया है, ये दिखा देगा किस डेट में मैंने order किया है, किस टाइम पे order किया है, और यहाँ पे ये दिखा रहा होगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने order को चेक कर सकते हैं। आप उस पर क्लिक करेंगे आपको उसकी डिटेल शो हो जाएगी कि क्या order है, आपने किस टाइम पे order किया था। ठीक है, यहाँ पे आपको आइटम्स पे क्लिक करेंगे आपको दिखा देगा किस आइटम का आपने order किया है, order डिटेल आपको सब यहाँ पे शो हो जाएगी। तो इस प्रकार से दोस्तों आपने अपने आइटम को, किस आइटम का आपने order किया है, आप उस पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी। दोस्तों अगर आपको video अच्छा लगा हो, आपको video से हेल्प मिली हो, तो प्लीज़ video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।